अब जो फंक्शन हम डिस्कस करेंगे आज की वीडियो में वो Lookup and Reference के functions हैं। तीन या चार functions हैं जो कि मैं आज की वीडियो में डिस्कस करूंगा। उनमें एक सबसे इंपॉर्टेंट, सबसे ज़्यादा यूज़ होने वाला है जी VLOOKUP, और इसके अलावा हम HLOOKUP को भी डिस्कस कर लेंगे और lookup भी देख लेंगे इसमें, और INDEXMATCH भी देख लेंगे, इंडेक्स और MATCH। ये functions हैं जी lookup के लिए, Lookup and Reference के लिए, जिनको हम यूज़ करेंगे। अब मैं आपको ज़रा प्रॉब्लम स्टेटमेंट बता देता हूँ। मेरे पास ये कस्टमर आईडी है जो कि मैंने जीएसएस के डेटा में से कहीं से उठाई है, या मेरे इसके अंदर उसका कस्टमर का नाम मौजूद है। मुझे देखना है जी इस कस्टमर का नाम क्या है। मैं सिंपली इसको सर्च करता हूँ तो ये मुझे इसने बता दिया ये इस कस्टमर का नाम है। अब ठीक है, मैं इसको कॉपी करके ला सकता हूँ, यहाँ पे जाके मैं इसको लिख सकता हूँ। इसी तरह मैं दूसरा उठाऊँ, सर्च करूँ और इसको भी इसी तरह से मैं कॉपी करूँ और वापस इसमें ले आऊँ। अब तीन चार हैं, कोई बात नहीं है, जल्दी हो जाएगा, कोई इसमें वो प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन अगर ये सैकड़ों के हिसाब से मेरे पास आईडीज़ होती तो फिर मैं क्या करता, बहुत मुश्किल था मेरे लिए एक एक को सर्च करना। मैं सिंपल सा काम करता, VLOOKUP, उसके बाद मैं कस्टमर आईडी सेलेक्ट करता, वापस मैं जाता जीएसएस डेटा के अंदर, और यहाँ पे जिस डेटा में ये कोई मैंने कुछ लिख दिया है जहाँ पे ये एरर आ गया, इन जी थ्री नाइन ज़ीरो टू, हाँ ये आ गया। अच्छा, मैं क्या करूँगा जी, VLOOKUP, मुझे सर्च क्या करना है, मुझे सर्च करना है कस्टमर आईडी, और मुझे कहाँ पर सर्च करना है, जीएसएस में इस कॉलम, एफ कॉलम में सर्च करना है। मुझे वापस क्या चाहिए, मुझे जी कॉलम में से नाम चाहिए, कॉमा, ये कौन सा नंबर बनता है कॉलम का, F is the first column, G is the second column, मतलब ये सेकंड नंबर पे है। मुझे एग्जैक्ट MATCH चाहिए या कि मुझे आ, क्या कहते हैं उसको हम, अप्रॉक्सीमेट MATCH चाहिए, मुझे जी एग्जैक्ट MATCH चाहिए। तो मैं इसको कर देता हूँ एंटर, और अगर मैं इसको नीचे स्क्रॉल करूँ तो मुझे इन सब के नाम जो है वो सिंपल एक VLOOKUP फंक्शन लिखने से मिल जाएंगे। अब याद रखने की चीज़ क्या है, पहली चीज़ तो ये जो आपकी रेंज है ना, इसको आपने कर देना है लॉक। दूसरी चीज़ ये जो ए टू है, ए टू का मतलब ये है कि जो हमारी सर्च की है उसको आपने उसका कॉलम लॉक कर देना है, और ये आपने रूल बना लेना है कि जब आपकी values ऊपर से नीचे की तरफ मूव हो रही हैं तो आपने कॉलम लॉक करना है, और अगर आपकी left to right values move हो रही हैं तो फिर आपने रो लॉक करनी है। अभी तो हमने फिलहाल कॉलम लॉक किया और हम ये वैल्यूज़ ले आए, तो इस तरह से आपने VLOOKUP यूज़ करना है। इफ एरर हम हमेशा VLOOKUP के साथ यूज़ करते हैं मैक्सिमम, क्योंकि इस केस में होता क्या है, अब जैसे मिसाल के तौर पे मैं यहाँ पे एक लिखता हूँ आईडी और लेट से कोई गलत आईडी मैंने लिख दी है और इसको सर्च करता हूँ तो ये मुझे एरर का एरर दे देता है। तो इन एनी केस मैं क्या करता हूँ, यहाँ पर लगाता हूँ जी इफ एरर और एंड पे जाके कॉमा और डबल कोटेशन मार्क, ब्लैंक हो गया। आप कुछ टेक्स्ट लिखना चाहें आप लिख सकते हैं, मैंने ब्लैंक कर दिया। तो ये है हमारा है VLOOKUP. उसके बाद हम बात कर लेते हैं HLOOKUP की। अब HLOOKUP के लिए मैं, अ, थोड़ा सा एक काम करता हूँ कि, अ, इसको, इसको, इसको कैसे लेके चलें, ठीक है, is equal to H lookup. अब HLOOKUP में होता क्या है, आपने मिसाल के तौर पे ये चीज़ सर्च करनी है और तो उसके बाद आपने सर्च कहाँ करनी है, इस पूरी की पूरी रो के अंदर, कॉमा वन कॉमा ज़ीरो, तो जनाब ये हमारी इस तरह सर्च हो जाएगी। अगर मैं कॉमा टू करूँगा तो उसके लिए मुझे थ्री टू फोर सर्च करना पड़ेगा, तो ये इसका कॉमा टू आ गया। वही चीज़ है, वो वर्टिकल lookup है, ये हॉरिजॉन्टल lookup है। अब आते हैं थोड़ा सा हम बात करते हैं lookup के ऊपर। Lookup में भी उसी तरह से सर्च की होती है, फिर सर्च रेंज होती है और दैट्स इट। लेकिन lookup हम ज़्यादातर यूज़ करते हैं जब हमने, अ, स्लैबिंग करनी होती है। स्लैबिंग क्या चीज़ होती है ये हम देख लेते हैं। मिसाल के तौर पे एक हमने यहाँ पे एक टेबल बनाया था किसी टैब में, ये टेबल ले लेते हैं, इसको ले आते हैं यहाँ पे। अब मैं क्या चाहता हूँ कि जो रेवेन्यू वन मिलियन प्लस है, वन मिलियन होगा इसमें कोई, आई थिंक नो, ज़रा इसके डेसिमल प्लेसेस ख़त्म कर देते हैं। अच्छा चलें, जिस जहाँ पे मिलियन वन हंड्रेड के या इससे ज़्यादा है उसका एक स्लैब बना दो। सो पहला स्लैब हमारा क्या होगा, one million plus, comma separator लगाते हैं ताकि गलती ना हो। उसके बाद फाइव हंड्रेड के से लेके वन मिलियन तक के जितने भी हैं उनका अलग स्लैब बन जाए, नाम भी दे देते हैं इन्हें। उसके बाद वन हंड्रेड के से लेके उससे ऊपर और वन हंड्रेड के से कम वाले, ये चार स्लैब हमने बनाए हैं जी यहाँ पे, जो ज़ीरो से लेके Zero to one hundred K, one hundred K to five hundred K. अब ये बेसिकली वन हंड्रेड के नहीं होगा, ये ninety nine point nine nine K होगा। इसी तरह से ये दूसरा जो है ये फाइव हंड्रेड के नहीं होगा, ये four hundred ninety nine point nine nine आएगा। ये चीज़ ध्यान में रखिएगा। उसके बाद हम लेट से तीसरा स्लैब कर लेते हैं जी, five hundred K to one million and one million plus. अब ये चार हमारे स्लैब हैं और मैं ये चाहता हूँ कि यहाँ पर ये डेटा कुछ यूँ आ जाए। अब ये देखें ऑटोमेटिकली स्लैब्स बन गए हैं। मिलियन प्लस हमारे पास सिर्फ ये वाला आ रहा है, बाकी हंड्रेड के टू फाइव हंड्रेड के भी है, ज़ीरो टू फोर हंड्रेड के भी है, और, और कौन सा आया इसमें फाइव हंड्रेड के वाला नहीं आया। अगर इसको हम चेंज करना चाहें, जैसे मिसाल के तौर पे मैं इसको टेन थाउजेंड से करना चाहूँ तो आपकी मर्ज़ी, आप जैसे मर्ज़ी इसको लेके चलना चाहें, लेकिन स्लैबिंग करने का तरीकाकार बेस्ट यही है। अब एक और काम करते हैं जी, आ, मेरे पास अगेन हम वहीं से जाके डेटा कोई पिक करते हैं और फॉर एग्जांपल इसको करते हैं अंडू और वो आईडीज़ वापस लेके आते हैं अपनी। अंडू की की तो आपको पता ही होगी, ये आ गया। अब मुझे क्या चाहिए, ये कस्टमर आईडी है और इस कस्टमर आईडी के अगेंस्ट मुझे इसकी ऑर्डर आईडी चाहिए। इस कस्टमर का ऑर्डर आईडी क्या है, यहाँ पे मुझे VLOOKUP काम करेगा नहीं करेगा, फेल हो गया। HLOOKUP काम करेगा नहीं करेगा, ये भी फेल हो गया। lookup काम करेगा, ये भी नहीं करेगा। तो ये तीनों को कर देता हूँ मैं रेड हाईलाइट, क्योंकि ये तीनों इस सिलसिले में हमारी हेल्प नहीं कर सकते। हमारी हेल्प कौन करेगा, INDEXMATCH को मिला के काम करेंगे तब होगा। लेकिन उससे पहले आपको ये समझना ज़रूरी है इंडेक्स का काम क्या होता है और MATCH का काम क्या होता है, ये समझना बहुत ज़रूरी है। देखें MATCH का काम ये होता है कि आपकी जो भी वैल्यू है, जैसे ये मेरी एक वैल्यू है, जो भी आपकी वैल्यू है उसका, उसको सर्च करता है कहाँ पे, रेंज में। जैसे मिसाल के तौर पे हमारे ये रेंज है, और फिर आपको बताता है कि ये वैल्यू रो नंबर किस पे पड़ी है। अब नहीं यकीन तो आप सर्च करके देख लें, कॉपी करें और यहाँ पे लाके पेस्ट कर दें। ये देखें यहाँ पे नंबर फोर पे है। अगर ये रिपीट हो रही है तो सबसे पहले वाली पिक करेगा। ये चीज़ याद रखिएगा, VLOOKUP हो, INDEXMATCH हो, ये सबसे पहले वाले। तो इसने हमें बताया कि ये रो नंबर फोर पे पड़ा है। इसी तरह से अगर मैं इसको नीचे स्क्रॉल कर दूं, कोई रो नंबर सेवन पे है, कोई थर्टी नाइन पे है, फिफ्टी सेवन पे है, नाइन्टी पे है और कोई है ही नहीं, एन ए एरर आ गया। तो ये क्या रिटर्न करता है? ये रिटर्न करता है कि आपका रिक्वायर्ड डेटा किस रो पे है। अब दूसरी चीज़ देख लेते हैं। दूसरी चीज़ है इंडेक्स। इंडेक्स क्या करता है? इंडेक्स को पहले तो हम बताते हैं रेफरेंस। जैसे मिसाल के तौर पे जीएसएस में मैं कहता हूं जी मुझे आप ऑर्डर आईडी बता दो, कॉमा जो कि नंबर फोर रो पे पड़ी हुई है वो बता दो। तो ये उसने मुझे ऑर्डर आईडी बता दिया। अब देख लेते हैं क्या यही बनती है या कोई और है। वापस जाके इसको फाइंड करें तो ये रो नंबर फोर पे आ रही है। मेरे ख्याल में कॉन्सेप्ट आपका बन गया होगा कि असल में मैं क्या करने जा रहा हूँ। असल में मैं ये करने जा रहा हूँ कि मैंने MATCH के ज़रिए उसकी लोकेशन ढूंढी कि लोकेशन क्या है, इंडेक्स के ज़रिए उसको बता दिया किस कॉलम में जाके आपने इसको सर्च करना है और वो कॉलम कौन सा बनता है। I think so वो कॉलम हमारा बी कॉलम बनता है। तो बी कॉलम पे नहीं मिला उसको, हाँ बी है। इंडेक्स हमने किया जी, सॉरी MATCH हमने करना था एफ में और इंडेक्स बी में करना था। ये गलती हो गई है मुझसे, इसके लिए मैं माजरत ख्वाह हूँ। इसको नीचे पेस्ट कर दें तो ये आपकी वैल्यूज़ लेफ्ट साइड से भी उठा के लेगा। अब सवाल ये पैदा होता है कि जब हमारे पास INDEXMATCH है तो VLOOKUP क्यों यूज़ करें? ना करें, INDEXMATCH यूज़ करते रहें, आपकी मर्जी है। I hope कि ये सारी की सारी चीज़ें आपके लिए बड़ी बेनिफिशियल होंगी आगे चल के अपने चीज़ों को ऑटोमेट करने के लिए या क्लाइंट की चीज़ों को ऑटोमेट करने के लिए। ये फार्मूले सारे बड़े इंपॉर्टेंट हैं, इनको बड़े ध्यान से प्रैक्टिस करें, ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करें। अगर आप व्हाट्सएप ग्रुप के अंदर हैं, मे बी अपवर्क हेल्प वाले में हैं या DataAnalysis वाले में, वहाँ पे आप क्वेश्चन करें और इसके रेलेवेंट क्वेश्चन किया करें। बहुत शुक्रिया।